हेलो एवरीवन, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही अलग तरीके से सूजी के हलवे की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है, बिल्कुल आपके मुंह में जाते ही घुल जाएगा। तो रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए हम इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो एकदम परफेक्ट हलवा बनाने के लिए सबसे ज़रूरी होता है बिल्कुल सही तरीके से सभी चीज़ों का माप लेना। तो यहाँ मैंने सूजी ली है और ये बारीक वाली सूजी है। अगर सूजी मोटी हो तो ग्राइंडर में एक से दो बार उसे चला लें तो वो पतली हो जाएगी। तो जितने मात्रा में हम सूजी लेंगे उतनी ही मात्रा में चीनी लेंगे, उतनी ही मात्रा में हम घी लेंगे और उतनी ही मात्रा में हम दूध लेंगे। तो सभी चीज़ों को हम बिल्कुल एक बराबर लेंगे, चाहे आप किसी भी कप से किसी भी कटोरी से मापें। तो यहाँ कुछ हमने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, किशमिश है, बादाम है, काजू है और इसके साथ ही इलायची क्रश करके ली है दो तीन। तो आप चाहे तो केवल इलायची से भी इसे बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब यहाँ हमने हल्का गुनगुना पानी लिया है, ये बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है और बिल्कुल ठंडा भी नहीं है। तो जितना हमने सूजी लिया था उसका दो गुना हमें पानी का यूज़ इसमें करना है, जिससे हमारा बिल्कुल परफेक्ट सूजी का हलवा बनकर तैयार होगा। तो अब हलवा बनाने के लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई को गर्म कर लिया है। तो सबसे पहले हमने जो घी लिया था उसमें से एक या दो चम्मच हम घी ले लेते हैं और इसी में हम ड्राई फ्रूट को भून के अच्छे से निकाल लेंगे। तो सबसे पहले काजू और बादाम हम एक साथ डाल रहे हैं, ये थोड़ा जल्दी हो जाते हैं, इसीलिए बहुत ध्यान से भूनें और गैस की फ्लेम को लो रखें, वरना ये जल सकते हैं। तो ये भुन गए हैं, हम इसे निकाल लेते हैं। अब इसके बाद हम किशमिश को अलग से डाल रहे हैं और किशमिश जैसे ही फूलेगी हम उसे तुरंत निकाल लेंगे। तो ड्राई फ्रूट हमारे पूरे भुन गए हैं अच्छी तरीके से, गोल्डन हो गए हैं। हमने इसे निकाल लिया है, अलग रख देते हैं, ये देखिए। और अब हम हलवा बनाते हैं। तो बाकी का जितना बचा हुआ घी था हम सब कढ़ाई में डालेंगे और अच्छे तरीके से इसे मेल्ट होने देंगे। इसके बाद हमने जो रवा लिया था वो इसमें डालेंगे। रवा डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम एक इसमें बहुत ज़रूरी इंग्रेडिएंट डालेंगे। हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेसन। बेसन डालने से हलवा टेस्टी तो बनेगा ही और साथ में इसकी थिकनेस बहुत ही अच्छी आएगी, इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा आएगा और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट लगेगा। तो बस दोनों को मिलाकर हमें अच्छी तरीके से भूनना है जब तक पूरा घी ऊपर नहीं आ जाता है। गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम ही रखना है, तेज़ आंच पर हमें इसे बिल्कुल भी नहीं भूनना है। तो आप देख सकते हैं लगातार भूनते हुए इसका कलर पूरा चेंज हो गया है, घी भी पूरा ऊपर आ गया है और बहुत अच्छे से भुन गया है, कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो अब बिल्कुल सही समय है। तो अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो दूध जितना हमने सूजी लिया था उतना ही लिया था, पहले से बॉईल करके रखा हुआ दूध है तो इसे डाल देते हैं और अच्छी तरीके से हम एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें चीनी डालेंगे। अब हमें इसे तब तक के भूनना है जब तक कि चीनी अच्छी तरीके से मेल्ट नहीं हो जाती है। तो ये देखिए तुरंत मेल्ट हो गई चीनी, एक से दो मिनट लगे। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो जितना सूजी था उसका दो गुना हमने हल्का गर्म पानी लिया था, उसे डालकर बस इसे लगातार अब हमें चलाना है। जो इलायची क्रश करके रखी हुई थी उसे भी इसमें डाल देते हैं और लगातार इसे चलाते रहेंगे जब तक अच्छी सी इसमें थिकनेस नहीं आ जाती है। गैस की फ्लेम हमने मीडियम कर दी है और इसे बस अच्छी तरीके से इसी तरीके से चलाते रहेंगे। आप देखेंगे सूजी बहुत अच्छी तरीके से पक गई है। तो अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स रखे थे तल के, उसे भी हम इसमें डाल देते हैं और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो अब आपको जितनी थिकनेस इसकी चाहिए उतनी थिकनेस आप हलवे की रख सकते हैं। हलवा बिल्कुल तैयार हो चुका है, सूजी अच्छे से पक चुकी है, बहुत ही सॉफ्ट हो चुकी है। मुंह में जाते ही हलवा घुल जाएगा और खाने में तो क्या कहने, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। तो एक बार ज़रूर मेरे तरीके से बना कर देखें। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी ही मैं और भी ऐसी ही टेस्टी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ लेकर आपके लिए आती रहूँगी। बने रहिए veenaazkitchen के साथ।